जय हिंद दोस्तों, शैलेश ITI क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग के लिए बेस्ट रिक्रूटमेंट लेके आ चुका हूं टेम्पररी वर्कमैन आईटीआई के लिए, जो कि Hero Motors Corporation Limited Haridwar plant के तरफ से भर्ती शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, temporary TW workman Haridwar Hero motor plant के तरफ से वैकेंसी शुरू हो चुका है। तो आप जल्दी से जल्दी इसमें ऑनलाइन कर लीजिए ताकि आपका सबसे पहले सिलेक्शन हो सके और आप इसमें जाके जॉब पा सके। इसमें बता दूं, स्टेप बाय स्टेप पूरा फुल डिटेल्स बताऊंगा, पूरे भर्ती प्रक्रिया के बारे में, फॉर्म को फिलअप करके दिखाऊंगा। वीडियो क्लास तक बने रहिए। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि इसी तरह के लेटेस्ट एंड बेस्ट जॉब आप तक पहुंच सके। पहले आपको तो फिलिंग ऑफ the resume करना, उसके बाद से passing the written test according to the trade, trade के अनुसार आपका रिटन टेस्ट होगा जिसको आपको पास करना होगा। उसके बाद से पर्सनल इंटरव्यू होगा, इसको अगर आप पास कर लेते हैं तो आप इसके लिए सिलेक्टेड हो जाएंगे, आपको इसमें जॉब मिल जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 25 हो रहा है आपका, या 18 के 25 के बीच में है तो आप इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। ITI passing year last 3 years तक के इसमें बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा। कैंडिडेट हु है पासेड ट्रेड में बता दूं तो ट्रेड आप देख लीजिए, आईटीआई का फिटर है, वेल्डर है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, पेंटर है, डीजल मैकेनिक है, मोटर मैकेनिक है, इलेक्ट्रिकल है। ये सारे आईटीआई के ट्रेड इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। सारे लोग इस फॉर्म को फिलअप कर लेंगे। बहुत ही अच्छा वैकेंसी है, सैलरी काफ़ी अच्छा खासा मिलेगा और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आईटीआई वालों के लिए है, तो आप लोग मिस न करिए, ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म को फिलअप करिए। A to Z step by step बताऊंगा ताकि आप फॉर्म भरे तो आपका मिस्टेक ना हो और आपका 100% सिलेक्शन इसमें हो जाए। तो ये था आपका क्राइटेरिया दोस्तों। इसका लिंक मैंने ऑलरेडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करेंगे तो यह पहला वाला पेज आपके सामने ओपन होगा, तो इसको पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट का बटन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो आपको ईमेल आईडी चूज़ करने के लिए देगा, तो अपना ईमेल आईडी चूज़ करके फॉर्म आप फिलअप करेंगे। ईमेल जैसे ही उस पर नेक्स्ट करते हैं तो आपके सामने हीरो का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद से जो साइन इन देख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जो साइन इन वाला पोजीशन इस पर आप क्लिक करेंगे तो ईमेल चूज़ करने के लिए बोलेगा। ईमेल सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने पूछेगा प्लीज़ सेलेक्ट लैंग्वेज, तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं, हिंदी या इंग्लिश। उसके बाद से ओके कर लेना, ओके कर लेंगे और उसके बाद से आपको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो क्राइटेरिया दिखा रहा था नोटिफिकेशन वो दिखाएगा। उसके बाद से फिर नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करने के बाद से personal details, address details, education details, तीनों में पहला में अपना नाम, पिता का नाम, ये सारा डिटेल्स देना, उसके बाद से अपना एड्रेस दे देना है और उसके बाद से लास्ट में जो आपका क्वालिफिकेशन है टेंथ, आईटीआई, ये सारे डिटेल्स भरना है। तो इसमें तीन स्टेप है। तो आइए मैं पहला पर्सनल डिटेल्स आपको बता देता हूँ। जैसे कि पहले में दे रखा है एज पर हाई स्कूल, जो आपके हाई स्कूल में नाम का स्पेलिंग है उसी के अनुसार यहाँ पे फिलअप कर लेंगे, उस जेंडर अपना सिलेक्ट कर लेंगे, मदर्स नेम सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद से फादर्स नेम यहाँ पे लिख लेंगे, उसके बाद से रिलीजियन है, कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, मैरिचुअल स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, date of birth, father occupation, उसके बाद से मदर्स ऑक्यूपेशन, उसके बाद से एवरेज मंथली इनकम है और सोर्सेस ऑफ इनकम, उसके बाद से फैमिली डिटेल्स में आप दे सकते हैं जिसका भी देना चाहे उनका ऑक्यूपेशन और एड स्लाइडिंग करके आप सिबलिंग में इसमें जोड़ सकते हैं। तो ये था पहला स्टेप। उसके बाद से सेकेंड में आपको नेक्स्ट आप करते हैं तो आपके सामने खुलेगा आपका एड्रेस डिटेल, जिसमें आपको अपना address, pin code, state, district सब कुछ फिलअप करना होगा। थर्ड में आएंगे तो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स खुलेगा, जिसमें आपका आईटीआई और जो टेंथ का है वो सारे आपको स्किल इसमें दिखाने पड़ेंगे। तो ये था इसका फुल डिटेल्स। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में या शैलेश आईटीआई क्लासेस के टेलीग्राम लिंक से जुड़ के पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट हो उसको सोल्यूशन आपका लिए बताया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिक्रूटमेंट या अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय।